जब आप कवरेज करते हो ना, जब आप कैमरे का इस्तेमाल करते हो, वो आपके Reporting का केवल 10% हिस्सा है।
कोई reporter है, नए हैं, उनके पास कार्ड है, तो वो किस तरीके से Reporting कर सकते हैं अस्पताल में?
हाँ। हम्म।
तो ये क्या कितना रिपोर्टर्स के ऊपर लागू होता है?
और फिर आप जाओगे और जाकर के पूछोगे तो वो डिनाई नहीं कर सकते।
तो वहां पर एक चीज होती है सरकारी कामकाज में बाधा डालना।
हम्म। मैं जाऊंगा तो मेरे साथ क्या होगा?
हम्म
या तो मुझे कवरेज करने दिया जाएगा या मेरे साथ बदतमीजी की जाएगी।
हम्म हम्म जो डिलीट करने का जो प्रेशर डालते हैं उस केस में reporter को क्या करना चाहिए या फिर जो चैनल ओनर है उसके पास क्या राइट्स है? नमस्कार, lead India Publishers Association में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर तरुणा एस गौड़। आज हम उस विषय पर बात करेंगे जिसमें आप सबका बहुत इंटरेस्ट है कि अस्पताल में और सरकारी दफ्तरों में किस तरह से कवरेज करें, उसके क्या लीगल एस्पेक्ट्स हैं। इन सब के जवाब देने के लिए हमारे साथ lead India के फाउंडर और सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट श्री सुभाष सिंह सर हैं। नमस्कार सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है सर।
नमस्कार मैडम, नमस्कार, नमस्कार मैडम। जी।
सर अक्सर ये सवाल पूछते हैं हम, मैंने खुद इस पे बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं और जब मैं नेट पर सर्च भी करती हूँ तो उसमें हम ही हम दिखते हैं बताते हुए कि ये करना चाहिए अगर आपको अस्पताल में या फिर स्कूल में या सरकारी दफ्तरों में कवरेज करनी है।
जी। हाँ। हाँ। जी।
लेकिन मैं चाहती हूँ कि लीगल एस्पेक्ट्स आप क्लियर करें कि अगर कोई reporter है, नए हैं, उनके पास कार्ड है, तो वो किस तरीके से Reporting कर सकते हैं अस्पताल में?
बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ। हम्म। देखिए, सरकारी अस्पताल या सरकारी दफ्तर में अगर आपको कवरेज करना है तो सबसे पहला प्रश्न ये उठता है कि आप किसी खास अस्पताल में कवरेज करना ही क्यों चाहते हैं?
हम्म। हम्म।
पहला प्रश्न आपकी तरफ ये उठता है कि क्या वजह है कवरेज करने के लिए, ठीक है?
ओके। हम्म, वहाँ पे कुछ है अनियमितताएं या?
हाँ। अगर आपको लगता है कि कुछ अनियमितताएं हैं तो अनियमितताओं को आपको किसने रिपोर्ट किया?
हम्म।
क्या वहां के किसी पेशेंट ने आपको रिपोर्ट किया?
ठीक है। हम्म।
किसी ने आपको कंप्लेंट किया? आपको कैसे मालूम चला वहां के अनियमितताओं के बारे में, ठीक है?
हम्म। ठीक है। हम्म।
तो अगर आपके पास एक ठोस वजह है कवरेज करने की और ठोस वजह सपोर्टेड बाय एविडेंस है, और फिर अगर आप जाते हैं और वहां के प्रबंधक से उन ठोस एविडेंस के बेसिस में बात करते हैं, साथ में विजुअल भी कलेक्ट करते हैं, तो कोई आपको मना नहीं कर सकता, समझ गए?
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। ठीक है।
लेकिन अगर आप जाते हैं और केवल वहां पे हंगामा करते हैं, वहां के वहां के चीजों को डिस्टर्ब करने की कोशिश करते हैं, तो निश्चित रूप से उसको अप्रिशिएट नहीं किया जाएगा, भले ही वहां पे भ्रष्टाचार क्यों ना हो रहा हो, क्यों ना वहां पे अनियमितताएं हो।
सीधे एंट्री करते हैं। हम्म। हम्म। लेकिन ऐसा भी है कि पब्लिक अंदर परेशान होती है।
हाँ।
हमने खुद एक बहुत बड़ा केस आरजीकर मेडिकल कॉलेज में, अब कितनी तरह के इल्ज़ाम उस पर लग रहे हैं।
हम्म। हम्म।
reporter जब जाते हैं तो उन्हीं के ऊपर उल्टे इल्ज़ाम लगा दिए जाते हैं कि ये ज़बरदस्ती घुसे। तो वहाँ पर एक चीज़ होती है सरकारी कामकाज में बाधा डालना।
हम्म।
तो ये क्या कितना रिपोर्टर्स के ऊपर लागू होता है?
मैं आपको बताता हूँ। देखिए, सबसे पहली बात पता है क्या है, जब आप कवरेज करते हो ना, जब आप कैमरे का इस्तेमाल करते हो, वो आपके Reporting का केवल 10 परसेंट हिस्सा है।
हम्म।
बाकी परसेंट जो है ना आपका, वो है आपका रिसर्च वर्क।
हम्म।
मैं आपको बताता हूँ, टू बीइंग ए reporter, अगर मान लीजिए मैं एक reporter हूँ और मुझे मालूम चलता है कि सरकारी अस्पताल में या दफ्तर में घपलेबाजी चल रही है, तो कुछ तो मैं रिसर्च करूँगा ना उसके ऊपर।
हम्म। हम्म। हम्म, कुछ एविडेंस कलेक्ट करें।
मेरे पास कोई कंप्लेनेंट होगा जिसने शिकायत, कुछ ऐसे हम सीधे सरकारी अस्पताल में जाने से पहले मुझे देखना चाहिए कि क्या यहाँ पे किसी ने इलाज कराया, इलाज कराया तो उसके पास पर्ची होगी, पर्ची होगी तो डॉक्टर ने क्या मेडिसिन प्रेस्क्राइब किए हैं, उसको मेडिसिन मिले थे, अगर उसको मेडिसिन मिले थे तो कहीं एक्सपायर्ड तो नहीं था।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
ये सब सभी होमवर्क और उसके सबूत को इकट्ठा करने के बाद से, और फिर आप जाओगे और जाकर के पूछोगे तो वो डिनाई नहीं कर सकते।
सबूत इकट्ठे कर। हम्म। हम्म।
और फिर आपके पास राइट है कि आप उस hospital के जो इंचार्ज हैं उनसे बात करो, आप चीफ मेडिकल ऑफिसर तक जा सकते हो और जाकर के बात कर सकते हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन वो तब होगा जब आपके पास कुछ होगा।
हम्म।
हाँ, आपने मेरे से कहा कि यहाँ तो बहुत घपलेबाजी हो रही है और मैंने केवल आपकी बात सुना और सीधे सीधे चले गए, तो डेफिनेटली आपको, आपके ऊपर मुकदमा हो जाएगा, एफआईआर हो जाएगा, ऐसा कहा जाएगा कि आप सरकारी काम में बाधा डाल रहे हो।
हम्म। चल दिए। हम्म। अभी कोविड के बाद से अस्पताल में स्ट्रिक्टली एक कानून लागू कर दिया गया था, पेंडेमिक एक्ट।
हम्म। हम्म।
तो उसके अंतर्गत डॉक्टर्स के पास बहुत पावर आ गई, वहाँ के कर्मचारियों के पास भी बहुत पावर आ गई, उसी की दादागिरी वो रिपोर्टर्स को दिखाते हैं, तो वो इससे कैसे निपट सकते हैं?
हम्म। हम्म। नहीं नहीं, अब तो पेंडेमिक एक्ट खत्म हो गया। पेंडेमिक का के लिए 188 का एक सेक्शन आईपीसी का लगता था और वो तो अब खत्म हो गया है, अब उसमें कुछ है नहीं, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
आ, अगर कोई ऐसा कहता है,
तो अभी केवल ये कि अस्पताल के संपत्ति की तोड़फोड़, ये सब इल्जाम उनके सर पे धर देते हैं, इस तरह की चीजें होती
वो तभी होता है, मैं आपको बता रहा हूँ, जब ये तब होता है जब आप बिना रिसर्च के जाते हैं। मान लीजिए मैं एज ए reporter, मैं एक reporter हूँ और मुझे जाना है अस्पताल में कवरेज, मेरे पास ये सारे एविडेंस है जो मैंने अभी आपको बताया, मैं जाऊंगा तो मेरे साथ क्या होगा, या तो मुझे कवरेज करने दिया जाएगा या मेरे साथ बदतमीजी की जाएगी।
हैं। हम्म। ठीक है। हम्म हम्म। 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 हम्म।
मेरे पास वो विजुअल उस रिपोर्ट को दिखाने के लिए काफी है, अगर मेरे मुझे बदतमीजी भी किया गया तो, क्योंकि मेरे पास एविडेंस है।
हम्म। हम्म।
अगर मेरे पास एविडेंस ही नहीं होगा, मैं तो ये भी बोल सकता हूं कि मैंने इस पर्टिकुलर hospital में इन आ, मरीजों के बातों पे मैंने पूछने के लिए कोशिश किया, कांटेक्ट किया, उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया।
हम्म।
पब्लिक है, सब समझती है।
हम्म।
है ना? बट प्रॉब्लम ये है कि अभी बहुत सारे जो हमारे यूट्यूबर साथी हैं, वो लोग जब कवरेज करने के लिए जाते हैं तो इन मर्यादाओं का ध्यान नहीं रखते।
और उनके पास एक लीगल वैलिड प्रेस कार्ड भी नहीं होता, ये भी दिक्कत है।
हाँ मैं आपको कह रहा हूँ कि लीगल प्रेस आई कार्ड नहीं होता, उसके लिए तो हमारे पास ऑप्शन है, जो मैंने कई बार अलग अलग वीडियोस में भी बताया कि आप फ्रेंचाइजी वगैरह करके आप वैलिड लीगल प्रेस कार्ड ले सकते हैं।
हम्म। हम्म।
बट लेकिन क्वेश्चन ये है कि आप अपनी तैयारी के साथ जाओ कवरेज करने के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और यही रिलेटेड है सरकारी दफ्तर, चाहे अस्पताल की बात कर रहे हो या पुलिस थाने की बात कर रहे हो या किसी भी चीज़ की कर रहे हो,
हम्म। चाहे स्कूल हो, कॉलेज हो, कुछ भी।
कुछ भी कुछ भी कुछ भी।
एक और इसी तरीके से होता है, बहुत बार हुआ है हमारे साथ, लोगों के साथ हुआ है जो यूट्यूबर्स हैं, कि उन्होंने Reporting कर ली, उनके पास विजुअल फुटेज सब कुछ था, और कई दो केस होते हैं, जैसे एक बार के वो वहीं पे फुटेज ही डिलीट कर दी गई उनकी उस वक्त पे, और दूसरा होता है कि जब चैनल पर वीडियो चल गया तो प्रेशर बनाने लगे कि आप इस वीडियो को डिलीट करें।
हाँ। हम्म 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 हम्म।
तो मैं ये जानना चाहती हूँ कि जो डिलीट करने का जो प्रेशर डालते हैं उस केस में reporter को क्या करना चाहिए, या फिर जो चैनल ओनर है उसके पास क्या राइट्स है, उसे करने के लिए बाध्य कर सकते हैं?
मैं हाँ मैं बताता हूँ। एक दौर था जब स्टिंग ऑपरेशन दबा के हुआ करते थे, बहुत ज़्यादा हुआ करते थे।
हम्म।
तो स्टिंग ऑपरेशन कैसे होते थे? मालूम चलता था कि यहाँ पे करप्शन है। मैं बड़े बड़े चैनलों की बात कर रहा हूँ।
हाँ।
मालूम चलता था कि यहाँ पे करप्शन है, तो वो अपना सीधे कैमरा लेके नहीं जाते थे कि बड़ा सा कैमरा लेके चले जाएं, और वो पहले हिडन कैमरा लेकर जाते थे और आम बातचीत करके करप्शन को रिकॉर्ड करते थे।
हम्म, हिडन कैमरास। हम्म। बल्कि ये भी होता था बहुत सारी मीटिंग्स के बाद उस व्यक्ति को विश्वास में लेकर।
बहुत सारी मीटिंग्स और बहुत विश्वास में लेने के बाद से उस करप्शन को पहले रिकॉर्ड करते थे।
हम्म। हाँ, हाँ।
तो इतने बड़े चैनल तो सीधे कैमरा लेकर नहीं चले गए, है ना?
करेक्ट।
तो पहले करप्शंस को रिकॉर्ड करते थे हिडन कैमरे से, और जब वो रिकॉर्ड हो जाता था तब फिर उसी व्यक्ति को फोन लगाते थे या उसके अधिकारी को फोन लगाते थे, उसके मंत्री को फोन लगाते थे और पूछते थे कि आप जो हमारे कैमरे में अभी टीवी स्क्रीन पे देख रहे हो, आपका इस पे क्या कहना है?
हम्म। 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 हम्म, हम्म,
तो वो एक तरीका था ना।
बिल्कुल।
अब मान लीजिए मैं जाऊं अस्पताल के सामने और मैं कहूंगा कि ये भ्रष्टाचार का, का ये राक्षस जैसा ये दीवार और कुछ भी मैं एक्स वाई जेड बोलने लगूं, ठीक है, और मेरे पास सबूत है नहीं, जो मैं इतने हार्श वर्ड्स यूज कर रहा हूं उसको प्रमाणित करने के लिए मेरे पास कुछ भी नहीं है, तो वो मेरे से विजुअल डिलीट ही तो करवाएंगे।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
वो क्या करवाएंगे? कोर्ट में, किसी कॉम्पिटेंट कोर्ट में कहीं पर भी आप जाओगे, आप उनको कैसे कटघरे पे खड़ा करोगे?
मतलब अगर
आप ये बोलोगे कि उन्होंने कवरेज करने नहीं दिया, इससे काम नहीं चलेगा।
हाँ।
तो मतलब रिसर्च वर्क आपके यहाँ पे बहुत काम आएगा जो आपने पहले किया।
बहुत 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 बहुत।
तो कुल मिलाकर ये कह सकते हैं कि अगर अस्पताल या कहीं भी किसी भी जगह पे आप कवरेज करने जाएं तो अपने आपका होमवर्क बहुत अच्छा होना चाहिए।
हाँ। हम्म, जी।
सर, इस विषय पर जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.
Thank you thank you madam thank you so much thank you thank you.
Thank you so much sir.